दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका law and government job exam cluster channel में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे certificate of practice आप प्राप्त करेंगे AIBE 15 exam पास करने के बाद। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आप सब्सक्-, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन दबाएं। और कोई भी अगर आपकी दिक्कत या परेशानी है तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखें, जिसका निष्कर्ष या उत्तर आपको अगली वीडियो में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों, आपको हम इस वीडियो में certificate of practice कैसे प्राप्त करें AIBE 15 exam पास करने के बाद वो बताएंगे। Certificate of practice होता क्या है? Certificate of practice होता है एक वो सर्टिफिकेट या एक प्रमाण पत्र जिसके बाद आप किसी भी कोर्ट में जाके किसी का भी केस लड़ सकते हैं। और वो आपको प्राप्त कहाँ से होता है? वो आपने जिस bar काउंसिल में अपना रजिस्ट्रेशन कराया है, पहले एनरोलमेंट जहाँ से आपने करवाया है, उसी bar काउंसिल में जाके, उसी bar काउंसिल के दफ्तर में जाकर आपको उस एनरोलमेंट नंबर की एक कॉपी लेनी है। एक आपका AIBE 15 का जो एग्ज़ाम पास हुआ है, नेट पे जो रिज़ल्ट आया उसका एक प्रिंट आउट लेना है। एक आपका जो एडमिट कार्ड निकला था AIBE 15 exam का, उस एडमिट कार्ड की कॉपी लेनी है। साथ में दो फ़ोटोएँ लेनी है। जो दो फ़ोटोएँ कैसे खींची होंगी, वो दो फ़ोटोएँ आपकी काले कोट, काली टाई पहन के, सफ़ेद शर्ट पहन के, जो एक advocate की ड्रेस होती है, उसमें आपको वो दो फ़ोटोएँ खिंचवानी है। और वो दो फ़ोटोएँ साथ में संलग्न कर कर प्रमाण, एक enrollment certificate की कॉपी, एडमिट कार्ड की कॉपी, AIBE 15 exam जो आपने पास किया उसकी ऑनलाइन पास की कॉपी, ये चारों चीज़ें संलग्न करके एक फॉर्म जो आपको वहाँ के bar काउंसिल से मिलेगा, वो फॉर्म भर के उनकी कुछ वो आपको उसी bar काउंसिल में जमा करना है। वो bar काउंसिल आपको उसके बाद एक certificate of practice देगा जो आपको आगे practice करने के लिए काम आएगा। वो bar का जो सर्टिफिकेट होगा, certificate of practice, वो अवधि 15 साल भी हो सकती है, 20 साल भी हो सकती है या जा-, जीवन भर की भी हो सकती है। वो डिपेंड करता है अपने अपने bar काउंसिल पे जो स्टेट के जहाँ से आपने अपना पंजीकरण करवाया हुआ है। तो आपको अब करना क्या है, आप यहाँ से अपना रिज़ल्ट पब्लिक निकालिए, प्रिंट आउट निकालिए, एडमिट कार्ड की एक कॉपी लीजिए। उसके बाद आप अपना enrollment certificate जो आपको पहले मिला हुआ है, जिस जहाँ आपने स्टेट में bar काउंसिल में रजिस्टर करवाया है, वो enrollment certificate की कॉपी दो फोटोग्राफ के साथ अटैच करके वहाँ का एक फॉर्म मिलेगा आपको bar काउंसिल से। ये सब सारे दस्तावेज आपको bar काउंसिल के दफ्तर में जमा करने हैं, जिसके बाद आपको एक certificate of practice मिलेगा, जिसकी छाया छाया कॉपी या प्रतिलिपि आपको ऊपर थंबनेल पे दिख जाएगी कि कैसा होता है वो। वो आपको प्राप्त करने के बाद आप किसी भी कोर्ट में जाके इंडिया के आप अपनी practice कर सकते हैं, आप किसी भी, किसी के भी अधिवक्ता बन सकते हैं, किसी भी क्लाइंट का केस लड़ सकते हैं और आप अपना आगे से आगे practice कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इस जानकारी के लिए और देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको फिर से मैं आग्रह करूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन पर दबाएं और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स लिखें। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद बहुत बहुत।